भारत रत्न सम्मान जीवन रहते ही दिया जाए। जी हाँ, हाल ही में हमने एक बहुत बड़ी क्षति का सामना किया है। सुप्रसिद्ध उद्योगपति रतन टाटा का एकाएक निधन हमें उनकी क्षति की याद दिलाता है। उन्हें श्रद्धांजलि व स्मरण करने का दौर भी चलता रहा। महाराष्ट्र में कैबिनेट की बैठक में सर्वसम्मति से निर्णय लेकर रतन टाटा को भारत रत्न देने की मांग भी की गई। इस मांग पर सवाल ये उठता है कि इतना बड़ा सम्मान मरणोपरांत ही क्यों? इस पर गहन चिंतन किया अंतर्राष्ट्रीय साहित्यकार रौनक जमाल ने और अपनी कलम से लिखी मन की बात, जो आप भी सुनिए उनकी कलम की लिखावट हमारी जुबानी।
रतन टाटा का देहांत न सिर्फ भारत के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी क्षति है, जिसका समाधान कयामत के दिन तक भी संभव नहीं है। हजारों साल नरगिसें अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से समाधान कयामत के दिन तक भी संभव नहीं है। रतन टाटा के निधन के तुरंत बाद शोक व्यक्त करने के लिए महाराष्ट्र में कैबिनेट की बैठक हुई और सर्वसम्मति से फैसला भी लिया गया कि रतन टाटा को भारत रत्न से सम्मानित किया जाना चाहिए। इतना बड़ा सम्मान मरने के बाद ही क्यों दिया जाता है? लोकसभा चुनाव से पहले भी दिवंगत हुए कुछ लोगों को उनकी मृत्यु के वर्षों बाद रबड़ी की तरह बांटा गया था। क्या संविधान में लिखा है कि भारत रत्न सम्मान केवल मृत्यु के बाद ही दिया जाना चाहिए? अरे जनाब, अगर किसी को इज्जत देनी है तो जिंदगी में दो, ताकि जिसको इज्जत दिए जाए वो खुश हो सके और उसका आनंद भी उठा सके। मरने के बाद देंगे तो उसके फरिश्ते भी नहीं जान पाएंगे कि मरने के बाद देने से क्या फायदा। केंद्र सरकार से मेरा अनुरोध है कि जिसे भी भारत सम्मान देना है जीवन में दे दें, क्योंकि मरने के बाद उपलब्धियां जीवन में सम्मान के योग्य नहीं होती। सड़क का नाम रखना है मौत के बाद, एयरपोर्ट या स्टेडियम का नाम रखना है मरने के बाद। मोदी जी ने अपने जीवन में एक अच्छा काम किया, उन्होंने स्टेडियम का नाम मोदी स्टेडियम रखा और वह स्टेडियम में बैठकर मैच भी देखते हैं और खुश भी होते हैं और आनंद भी उठाते देखे जाते हैं। मेरा मानना है कि मोदी जी को उनके जीवन काल में ही भारत रत्न दिया जाना चाहिए, क्योंकि उनका जलवा भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में दिखाई देता है।
उन्होंने अपनी राजनीतिक सोच से विश्व में भारत को जो ऊंचाइयाँ दी है, आज़ादी मिलने के बाद किसी राजनेता भारत को यह मकाम नहीं दिलवा सकता था। उनकी राजनीतिक यात्रा और राजनीतिक उपलब्धियाँ भारत रत्न सम्मान की पात्र है, ताकि मोदी जी भारत रत्न सम्मान का आनंद उठा सके।
अंतर्राष्ट्रीय साहित्यकार रौनक जमाल, जो कि हर मुद्दों पर गहन चिंतन को अपनी कलम के अल्फाजों में पन्नों पर लिखते हैं, उन्होंने भारत रत्न सम्मान को लेकर अपनी मंशा जाहिर कर केंद्र सरकार से निवेदन किया है कि ये सम्मान जीवन रहते ही दिया जाना चाहिए। और साथ ही उन्होंने ये भी मंशा जाहिर की है कि देश के यशस्वी प्रधानमंत्री, जो कि देश व दुनिया में इतने लोकप्रिय हैं, उन्हें भी भारत रत्न से सम्मानित किया जाना चाहिए। ACN news के लिए शाहीन खान की report.